नमस्कार दोस्तों, मैं हूं shubham agrawal, आपका स्वागत करता हूं Free Classes में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Maths के Magic, Maths magic playlist का ये पहला वीडियो होगा। ये सीरीज हमने नई सीरीज चालू की है जिसमें मैं आप लोगों को डेली एक नए नए Maths के Magic या पजल दिखाऊंगा। तो आज का जो Magic है वो ये है कि फोर इक्वल टू फाइव। यदि मैथमेटिकली बात करें तो फोर इक्वल टू फाइव नहीं, four does not equal to five होगा। यदि मैथमेटिकली बात करें तो four does not equal to five होगा, पर मैं आपको दिखाऊंगा, यदि मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा फोर इक्वल टू फाइव कैसे होगा, तो बात करते हैं। जो प्रोसेस मैं इस वीडियो में यूज करने वाला हूँ वो मैथमेटिकली गलत है, लेकिन किसी के माइंड से आप खेलने के लिए या किसी को आप मस्ती के लिए, किसी के साथ मस्ती के लिए आप इस तरह के पजल्स का या इस तरह के Magic का यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं वीडियो को। जैसा कि हमें मालूम है फोर इक्वल टू फाइव हमें दिखाना, शो करना, तो मैं ये कह सकता हूँ कि जीरो इक्वल टू जीरो, कोई परेशानी नहीं, बिल्कुल कोई परेशानी नहीं, जीरो इक्वल टू जीरो हम कह सकते हैं। जीरो इक्वल टू जीरो कह सकता हूँ तो मैं ये कह सकता हूँ twenty four minus twenty four, twenty four minus twenty four हमारा क्या होगा, जीरो होगा, इक्वल टू थर्टी माइनस थर्टी, ऐसा कर सकता हूँ क्या मैं। ट्वेंटी फोर माइनस ट्वेंटी फोर किया तब भी जीरो मिला हमें, थर्टी माइनस थर्टी किया तब भी जीरो मिला हमें, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप देखना क्लियर, बहुत अच्छे से ध्यान से देखना क्या हो रहा है यहाँ। मैंने लिया सिक्स इंटू फोर, ठीक है, माइनस सिक्स इंटू फोर, ठीक है, equal to six into five minus में सिक्स इंटू फाइव। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल पूरी तरह से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब नेक्स्ट स्टेप, सिक्स माइनस सिक्स बचेगा जब हम फोर कॉमन निकाल लें, इक्वल टू फाइव कॉमन निकालिए तो सिक्स माइनस सिक्स बचेगा। हो सकता है ये, ये स्टेप मैथमेटिकली बिल्कुल मतलब करेक्ट नहीं हो सकता, पर magic, it's magic. Six six cancel out नहीं हो सकता, कैंसिल आउट पर हो गया। तो यहाँ से हमारे पास क्या आया, four equal to five, it's magic. इसी तरह के मैं कुछ स्टेप्स दिखाऊंगा आपको Magic में। हर दिन आपको हर एक वीडियो में कुछ नया देखने को मिलेगा आपको। यदि कभी बात करें तो कभी आपको Maths के Magic मिलेंगे देखने को और कभी आपको पजल मिलेंगे। यदि आपके पास भी कोई पजल या Magic है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपको उसका सॉल्यूशन दूंगा, उसको अपने वीडियो में ज़रूर सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, चलते हैं, थैंक यू।